इस्राइल हिज्बुल्ला युद्ध के बीच मिडल इस्ट का लाल सागर हूती के हमलों से उबल रहा है हूती ने इस पूरे इलाके में इसराइल और अमेरिका से जुड़े जहाजों की इस कदर नाकाबंदी की है कि अब उनका इन रूट से निकलना मुश्किल हो गया है हूती के लड़ाके गिद बन कर इसराइल और अमेरिकी जहाजों पर घात लगा कर बैठे है और जैसे ही इस रूट से ये जहाज निकलते है वैसे ही हूती उनके उपर ताबर तोड हमलेक कर देता है अमेरिका ने हूती को रोकने के लिए अपने सबसे ताकतवर बॉमबर बीटू को भी उतारा लेकिन हूती के हमलों में कोई कमी नहीं आई हूती का साफ कहना है कि जब तक इसराइल गाजा और लिबनान में जंग नहीं रोकता तब तक लाल सागर में वो माल वाहक जहाजों और युद्व पोदों को निकलने नहीं देगा लेकिन अब हूती लाल सागर से आगे बढ़ कर हिंद महा सागर और अरब सागर तक पहुँच चुका है दरसल हूती ने एक साथ लाल सागर और अरब सागर में तीन हमले किये हैं खुद हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याहा सारी ने इसकी जानकारी दी है वही इसी इलाके में मर्क्स कॉलून जहाज पर एक क्रूज मिसाइल फायर की वही तीसरा हमला बाबल मंदेब स्टेट में हुआ जहां पर हूती ने मोटेरो जहाज पर कई बैलेस्टिक मिसाइले दागी दरसल हूती का कहना है कि इन जहाजों की कम्टियों ने कबजे वाले फिलिस्तिनी बंदरगा में एंट्री पर लगे बैन का उलंगन किया था इसलिए इन जहाजों पर हमला किया गया वही हूती से पहले ब्रिटेन की United Kingdom Maritime Trade Operation Agency ने कहा था कि उसे यमन के मोखा से करीब 46 किलोमीटर की दूरी पर हमले की जानकारी मिली थी वही एजिंसी एमरे का कहना है कि इस हमले में तेल टैंकर का स्टार बोर्ड वाला हिस्सा रभावित हुआ है वही दूसरी तरफ गूती के पॉलिटिकल भ्यूरो के सदस से दैफला अलशामीने के हाल ही में गाजा को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया उन्होंने अपने बयान में कहा कि अगर हमें फिलिस्तिनी बॉडर तक जाने की अनुमती मिले तो हम सभी फिलिस्तिनी में जंग लड़ने के लिए तैयार है जंग के मैदान तक पहुँचने में यमन के लोगों के सामने सिर्फ भौगालिक बादिता है पाल